एक होती है अनासंग भक्ति, दूसरी होती है सासंग भक्ति। सासंग भक्ति क्या है? सासंग भक्ति का अर्थ है मन से श्री कृष्ण की उपासना करना। अर्थात ये हमारे स्थूल शरीर से अपनी आत्मा को मन से बाहर निकाल दो, मन से, स्थूल शरीर से आत्मा को बाहर निकाल दो। अब मन से ही उस आत्मा को एक नया शरीर प्रदान करो। इसको कहते हैं भावदेह। इसी को गौड़ीय संप्रदाय में कहा गया सिद्ध देह। और हमारे श्री महाराज जी ने, जो चैतन्य महाप्रभु जी ने अपने संप्रदाय में इसी शरीर को सिद्ध देह कहा, इस अवतार में श्री महाराज जी ने उसी सिद्ध देह को भाव देह कहा। महाराज जी कहते हैं भाव देह, गौरांग महाप्रभु जी ने कहा सिद्ध देह। तो इस भाव देह को आपको श्री कृष्ण के समक्ष उपस्थित कर देना है, राधा कृष्ण के समक्ष उपस्थित कर देना है। फिर अनेक भावों से आलोड़ित, वो भाव कैसे? अनेक भावों से आलोड़ित होकर, भावुक होकर उन भावों को उनके चरणों में समर्पित करना है। कैसे भाव? या तो यूं भाव बना लो कि श्री कृष्ण के वक्षस्थल से आप लगे, या ये भाव बनाना कि उनका कर कमल आपके शीश पर है, या आप अपने भाव देह से, अपने हाथों से उनके श्री चरणों में पुष्प अर्पित कर रहे हैं, या आप उनकी सेवा पंखा जल रहे हैं, या आप पीकदान लेकर खड़े हैं। कैसा भी भाव से आलोड़ित होकर उन भावों को आपको श्री कृष्ण के समक्ष रखना है, उसी भाव देह से। तो मन से एक भाव देह बनाकर और उसमें भावों का मिश्रण करके उसे निवेदन रूप में, भाव रूप में श्री कृष्ण के, राधा कृष्ण के चरणों में समर्पण, इसी को कहते हैं सासंग भक्ति।
यह है सासंग, मन के साथ भाव देह बनाते हुए उपासना करना। श्री महाराज जी ने यही कहा, भाव देह में आपको अपने आप कुछ भाव बनाने की भी जरूरत नहीं। मैंने प्रेम रस मदिरा में नाम रूप लीला गुण धाम सब भर दिया है, लो भाव देह के साथ उन सबको मिश्रित करो और राधा कृष्ण या श्री कृष्ण के समक्ष या गुरु के समक्ष उसको प्रस्तुत करो। यह है सासंग भक्ति। इसी को इस अवतार में श्री महाराज जी ने रूप ध्यान कह दिया। और कुछ सासंग भक्ति ही रूप ध्यान है। इसी को प्रबुद्ध जी निमि से कह रहे हैं, उपासना श्रवण कीर्तन। इसलिए उन्होंने नेक्स्ट कहा, केवल कीर्तन से बात नहीं बनेगी, क्योंकि दो प्रकार की साधना होती है, एक बाह्य साधना, एक अंतः साधना। हाँ, बाह्य साधना आवश्यक है, क्योंकि ये बाह्य साधना अंतः साधना को पोषित करती है, पोषण देती है। बाह्य साधना क्या है? ये श्रवण और कीर्तन। गुरु के उपदेश सुनना, ये श्रवण हो गया। गुरु के रचित कीर्तनों को गाना, किससे गा रहे हैं? जिह्वा से गा रहे हैं, कान से सुन रहे हैं, यह है बाह्य साधना। तो तीसरा शब्द उन्होंने कहा ध्यानम। ये जो श्रवण करोगे, ये जो कीर्तन करोगे, उसमें प्रमुख है ध्यानम, यानी तुम ध्यान किससे होता है? मन से। तुम जो श्रवण करो मन से, जो कीर्तन करो मन से, तो ध्यानम, उसी को श्री महाराज जी ने कहा रूप ध्यानम। यदि प्रबुद्ध ने ध्यानम कहा तो श्री महाराज जी ने रूप ध्यान कहा। वही उपासना है, आप जो भी करें वो मन से करें। तो यदि आप यूं ही सुनते हैं श्री महाराज जी को, उनका कीर्तन गाते हैं, लेकिन आपका मन उसमें नहीं है, सुन रहे और उसको अपने जीवन में उतारते नहीं, उसको प्रैक्टिकल करते नहीं, तो फिर वो सासंग भक्ति नहीं है, वो अनासंग भक्ति हो जाएगी। बिना मन के केवल श्रवण करना, केवल कीर्तन करना अनासंग भक्ति है। और अनासंग भक्ति से अजी कोई लाभ होगा ना, क्योंकि उपासना का अर्थ ही है मन का पास जाना गुरु या हरि के पास। अनासंग भक्ति उपासना नहीं है। इसीलिए गौरांग महाप्रभु जी ने कहा, बहु जन्म करे यदि श्रवण कीर्तन तबु ना पाए कृष्ण पदे प्रेम धन।
अनंत जन्म तुम श्रवण कर लो, कीर्तन कर लो, दोनों चीज बोली जो प्रबुद्ध बोल रहे हैं, श्रवण कर लो, कीर्तन कर लो, कोटि कोटि जन्म कर लो, बार बार श्री महाराज जी के प्रवचन सुनो, बार बार गौरांग महाप्रभु जी ने क्या कहा सुनो, कीर्तन भी करो, लेकिन यदि मन उसमें नहीं है, यदि उसको अपने जीवन में नहीं उतारा, यदि आप प्रैक्टिकल नहीं बने, तो बहु जन्म करे, अनंत जन्म करते रहिए, कृष्ण चरणारविंद रति प्राप्त नहीं होगी, श्री कृष्ण चरणारविंद प्रीति होगी नहीं जागृत आपके हृदय में। करते रहिए। तो अनासंग भक्ति हमको नहीं करनी। ऐसे गुरु को पाकर यदि आज भी हम अनासंग भक्ति कर रहे हैं तो सोचिए आपके गुरुवर जिसने अपनी पूरी जीवन यात्रा में तन मन प्राण सब लगा दिए, सर्वोच्च सामान हमको, सर्वोच्च सामग्री हमको दे दी, और फिर भी हम अनासंग भक्ति कर रहे हैं, तो उस गुरु को कितना कष्ट होगा कि मैंने अक्षर अक्षर समझाया, बताया, लिख दिया, फिर भी। तो इसीलिए ये जितनी दुविधाएं हमारी आती हैं उसका एकमात्र कारण है हम सासंग भक्ति नहीं करते, हम अनासंग भक्ति करते। सासंग भक्ति करना है। आप सासंग भक्ति करके देखिए कैसे गुरु आपकी हेल्प करता है, कैसे वो सहायक बनते हैं। वो तो दोनों भुजाएं पसारे देने को तैयार है, चरणों से लेके शीश तक, शीश से लेके चरणों तक भरा है प्रेम ही प्रेम, प्रेमाम्बुधि है वो तो। लो ना, लेना सीखो। तो इसीलिए साधन भक्ति के हम साधकों को सर्वप्रथम ये ध्यान करना है, ये ध्यान में रखना है कि हमें श्रवण भी कीर्तन भी दोनों हमारे लिए आवश्यक हैं। ये बाह्य साधना है, इसमें यदि हम मन को जोड़ देंगे तो वो अंतः साधना बन जाएगी, क्योंकि अंतः साधना मन से होती है और बाह्य साधना ये श्रवण और कीर्तन। क्योंकि कान कुछ काम करता है, जिह्वा कुछ काम करती है, ये काम कर रहे हैं, ये बाहर के हैं, इसमें मन ऐड नहीं है। सुनना उसमें मन ऐड नहीं है क्योंकि वो प्रैक्टिकल नहीं हो रहा। तो जब मन ऐड हो जाएगा तो अंतः साधना जो मन से होती है उसमें जब श्रवण और कीर्तन मन से होने लगेगा तो वो सही साधना होगी। तो श्रवण और कीर्तन ये पोषण करते हैं मन को, क्योंकि जब आप बार-बार सुनेंगे, बार-बार गाएंगे, मन लगेगा, तो उससे क्या होगा, और सुनने की इच्छा होगी। अब आप मन से आ, कुछ करना तो चाहते हैं लेकिन सुन ही नहीं रहे, कीर्तन कर ही नहीं रहे, ये बाह्य साधन आपने लिया ही नहीं, तो फिर कैसे होगा? तो ये बाह्य साधन आवश्यक है, ये पोषण देता है। तो मन को ये बाह्य साधन देना होगा, श्रवण कीर्तन देना होगा। कितना? निरंतर। तो जब आप निरंतर श्रवण करेंगे, कीर्तन करेंगे, मन लगने लगेगा, तो मन को पोषण मिल रहा है और सुनने की और गाने की, गायन की इच्छा होगी। उसको कहते हैं रुचि। ये रुचि पैदा होना। ये रुचि कैसे पैदा होगी? जब आप बार-बार श्रवण करेंगे, बार-बार कीर्तन करेंगे मन से, तो रुचि जागृत हो जाएगी। और जब रुचि जागृत होगी तो और और सुनेंगे। तो ये एक दूसरे में आलोड़ित हैं। तो बार-बार ये करने से, बार-बार वास्तविक संत के उपदेश प्रवचन श्रवण करने से, बार-बार उनके रचित बताए कीर्तन करने से, मन का मिश्रण हो, इसके करने से अनर्थ की निवृत्ति होती है। धीरे धीरे अंतःकरण में जो कलमश हैं वो धुलते हैं और रुचि जागृत होती है। जब रुचि जागृत होती है, अनर्थ जा रहे हैं, रुचि जागृत हो रही है, तो जब रुचि जागृत होती है और सुने और गाएं और सुने और गाएं, तो आसक्ति बढ़ती जाती है। और जब आसक्ति उनमें बढ़ती जाएगी श्रवण कीर्तन आदि में, तो गुरु के प्रति प्रीति, राधा कृष्ण के प्रति प्रीति, तो बार बार श्रवण से आसक्ति जो है वो भाव में परिवर्तित हो जाएगी। भाव के बाद वो रति, रति के बाद प्रीति, ये सब क्रम है। तो इसीलिए हम साधकों को सासंग भक्ति करनी है, अनासंग भक्ति नहीं करनी। ये सार आप लोगों को मुझे बताना था। तो जब भी आप कीर्तन में बैठे, महाराज जी ने सब दे दिया है, कोई और छोर नहीं है उसका, अब करना हमको है। तो इसलिए जब भी कीर्तन में बैठते हैं सब भूल जाइए, हमारा परिवार है? नहीं, ये जगत शून्य, केवल मैं मेरे गुरु, केवल मैं गुरु Hari, जैसा भी ले लीजिए, लेकिन बस इसी में रहिए कुछ समय। जब भी कीर्तन में बैठे, जब भी ध्यान में बैठे, इसका अभ्यास कीजिए। और फिर श्री महाराज जी ने जो कीर्तन बनाए हैं, जो पद में पंक्तियां बनाई हैं, जो राधे गोविंद गीत में वो कहना चाहते हैं, उसको मन से गाइए, भीतर से गाइए, अंदर से गाइए। ऐसा गाइए कि जाकर लगे और वो हृदय विगलित हो जाए, पिघल जाए और पिघल के फिर अश्रु के रूप में बहे, तब लाभ है। महत्व दीजिए श्री महाराज जी के पदों को, संकीर्तनों को। वही हमारा जीवन है, वही हमारे प्राण हैं, वही हमारे श्री महाराज जी हैं। उसी से ही हमको परमानंद की प्राप्ति होगी, दिव्यानंद की, प्रेमानंद की प्राप्ति होगी। यही सब स्वयं साक्षात महाराज जी कृपा स्वरूप हैं। इसी से ही हमारे कलमश धुलेंगे, इसी से ही वो हमको मिलेंगे सदा सदा के लिए। अलबेली सरकार की, लाडली लाल की, श्रीमद सद्गुरु सरकार की।